हेलो फ्रेंड्स, मेरे यूट्यूब चैनल में आप सबका स्वागत है। तो इस वीडियो सेशन में अपन सेल्फ इंट्रोडक्शन कैसे देते हैं german में ये सीखने वाले। तो चलो स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले अपना खुद का नाम कैसे बता बता बताना है german में ये देखेंगे। तो german में दो तरीके से अपना नाम बता सकते हैं, एक एक इनफॉर्मल वे और दूसरा है फॉर्मल वे। तो सबसे पहले इनफॉर्मल वे में कैसे बोलते हैं ये देखेंगे। Ich heiße Tirupati और ich bin Tirupati, I am Tirupati. तो ये हो गया अपना इनफॉर्मल वे। और फॉर्मल फॉर्मल वे में mein Name ist Tirupati, my name is Tirupati. ये हो गया अपना नाम के बारे में। और वैसे ही अपने एज एज के बारे में बताना है तो बोलेंगे Ich bin einundzwanzig Jahre alt, Ich bin einundzwanzig Jahre alt, I am twenty years old. तो यहाँ पे अपना जो भी एज है वो यहाँ पे रिप्लेस कर करेंगे और बताएंगे Ich bin einundzwanzig Jahre alt, I am twenty years old. ये खुद के एज के बारे में बताएंगे यहाँ पे। और अपना प्लेस प्लेस ऑफ ओरिजिन बताना है तो कैसे बोलेंगे german में वो देखते हैं अभी। Ich komme aus Indien, Ich komme aus Indien, I am from India और I come from India. Ich komme aus Indien, I come from India. और आप जहाँ पे रहते हैं उसके उस प्लेस के बारे में बताना है तो अगर अब हम मैं नांदेड़ में रहता हूँ तो बोलेंगे कैसे बोलेंगे उसको, Ich wohne in Nanded, Ich wohne in Nanded, I live in Nanded. Ich komme aus Indien und ich wohne in Nanded. I come from India and I live in Nanded. और वैसे ही अपना प्रोफेशन के बारे में बोल बोलना है तो कैसे बोलेंगे german में, अगर आप टीचर है तो बोलेंगे Ich bin Lehrer, अगर आप लेडीज़ टीचर है तो बोलेंगे Ich bin Lehrerin, Ich bin Lehrer और फीमेल के लिए Ich bin Lehrerin, I am teacher. अगर आप स्टूडेंट है तो बोलेंगे Ich bin Student, अगर आप फीमेल स्टूडेंट है तो बोलेंगे Ich bin Studentin, Ich bin Student और Ich bin Studentin, I am student. और आपके स्पीकिंग Language के बारे में बताना है तो बोलेंगे, अगर आप जो भी Language जानते हैं उसके बारे में बोलना है तो Ich spreche Hindi, English and Gujarati, Ich spreche Hindi, English und Gujarati, I speak Hindi, English and Gujarati. और वैसे ही अपने हॉबीज़ के बारे में बताना है तो बोलेंगे जो भी आपकी हॉबी है, अगर आप ट्रैवलिंग पसंद करते हैं, आप खेलना पसंद करते हैं, आप सिंगिंग पसंद करते हैं, जो भी है वो वहाँ पे रिप्लेस करके बोलेंगे। अब हमें बुक रीड करना पसंद है तो बोल, वो कैसे बोलेंगे german में? In meiner Freizeit lese ich Buch. In my free time I read book. In meiner Fra, दोस्तों यहाँ पे देखिए ई आई का प्रोनाउंसिएशन आई, हाँ ये फ्रा और ये ई आई का आई जेड ए और ई आई का आई आई ओ Freizeit. In meiner Freizeit lese ich Buch. In my free time I read book. और उसके बाद अपने मैरिटल स्टेटस के बारे में बताना है तो अगर आप सिंगल है, आप मैरिड है, अनमैरिड है तो कैसे बोलेंगे? अगर आप सिंगल है तो बोलेंगे Ich bin ledig. Ich bin ledig. I am single. Ich bin ledig. I am single और I am unmarried. और अगर आप मैरिड है तो बोलेंगे ich bin ver I verheiratet. Ich bin verheiratet. I am married. Ich bin verheiratet. I am married. और ich bin ledig. I am single और I am unmarried. और अपने चिल्ड्रंस के बारे में बताना तो कैसे बोलेंगे? अगर आपको दो बच्चे या तीन बच्चे तो बोल, दो बच्चे तो बोलेंगे Ich habe zwei Kinder. I have two kids. अगर आपको तीन बच्चे हैं तो बोलेंगे Ich habe drei Kinder. I have three kids. अगर आपको एक भी बच्चा नहीं है तो बोलेंगे Ich habe keine Kinder. I have no childs और I have no kids. अगर आप फैमिली के साथ रहते हैं या अगर अकेले रहते तो german में बोलेंगे, अगर आप अकेले रहते हो तो german में बोलेंगे Ich wohne allein. Ich wohne allein. I live alone. तो कैसे बोलेंगे अकेले रहते हैं तो आप? Ich wohne allein. I live alone. अगर आप फैमिली के साथ रहते हैं तो बोलेंगे Ich wohne mit meiner Familie. Ich wohne mit meiner Familie. I live with my family. अगर अकेले रहते तो बोलेंगे Ich wohne alleine. I live alone. और फैमिली के साथ रहते तो बोलेंगे Ich wohne mit meiner Familie. I live with my family. तो दोस्तों ये कुछ सेंटेंसेस थे जो अपने सेल्फ इंट्रोडक्शन के लिए यूज़ किए जाते हैं जर्मनी में। तो एक बार फिर से एक बार रिवाइज़ कर लेते हैं।
Mein Name ist Tirupati. Ich bin 21 Jahre alt. Ich komme aus Indien und ich wohne in Nanded. Ich bin Lehrer. Ich spreche Hindi, Englisch und Gujarati. In meiner Freizeit lese ich Buch. Ich bin ledig. Ich habe keine Kinder और ich wohne allein. तो दोस्तों, ये था अपना सेल्फ इंट्रोडक्शन german में कैसे किए जाते हैं। और वीडियो अच्छा लगे तो सब्सक्राइब करें, लाइक करें और कमेंट करें और बेल आइकन प्रेस करना मत भूलिए ताकि अगला वीडियो को जैसे ही आएगा तो नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगा। Thank you.